What's up everyone, welcome back to the channel, guys, इस quick revision के अंदर हम लोग revise करेंगे हमारे 6 chapters, post DC और consumer protection, although 3 मैंने आपको कल करने के लिए दिये थे, उसके important questions भी हम कर चुके हैं, बट एक quick revision में आपको दुबारा से करा देता हूँ, so that आपके सारे के सारे 6 chapters revise हो जाए, और ये video आपके लिए बहुत important रहे जब हम concepts revise करने हो, तो चलिए, जली से शुरू करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़े cover होने वाली है, let's begin, तो शुरू करते हैं यार, बस एक बात का ध्यान रखना बच्चो, ये एक quick revision है, आपको जिस भी particular topic में लगे कि सर, मुझे problem आ रही है, मुझे याद नी आया, या ये मुझे दुबारा detail में देखना है, तो उसके लिए G&G वाली video देख ले ना, या उससे पहले भी जो मैंने detailed videos बनाई हैं, वो भी आप देख सकते हो, साल में तीसरी बार आ भी ये दुबारा से कराने जा रहा हो, तो कोई भी video आप refer कर सकते हो, लेकिन बहुत अच्छे से तयार कर लेना, चलो यार, शुरुआत करते हैं, प्लानिंग के मतलब से, तो सर प्लानिंग होता क्या है, जब भी आप advance में decide करते हो, deciding in advance, सर क्या decide करना है, what to do, how to do, when to do, who will do, तो planning is closely connected with creativity and innovation, it involves objective set करना, अच्छे course of action देखना, और फि के अदर आ जाता है, features क्या क्या होते है, planning का focus हमेशा objectives पर होता है, इसको हम primary function, पहला function बोलते है, परवेसिव है, परवेसिव का मतलब कैसा भी organization हो, छोटा बड़ा profit making, non-profit making, सब को चाहिए, continuous है, चलता रहता है, जब खतम नहीं होता, futuristic, it is all about the future, planning में आपको बहुत साई decision making करनी पड़ती है, क्यों क्योंकि आपके पास बहुत सारे courses of action होते हैं, आपको best select करना होता है, एक mental exercise है, क्योंकि mind से होती है, planning सारी की सारी, planning क्यों important है, क्योंकि planning से आपको direction मिलता है, कहां चलना है, कैसे चलना है, planning आपका risk of uncertainty कम कर देता है, future में आने वाली problems को कम कर देता ह planning innovative ideas को promote करता है, नए नए ideas क्योंकि दिमाग से होगी कि तो creativity innovation लगाना पड़ेगा, planning में decision making करनी पड़ती है, वो मैंने आपको वहाँ भी बताई, planning establishes standard for controlling, planning एक base है controlling के लिए, controlling क्या होता है, check करना कि काम ठीक से हो रहा है या नहीं हो रहा है, काम है क्या, वो कहां से आएगा planning से आएगा, उसके बाद planning अगर properly होई है, सब कुछ well defined है, तो ना तो कोई overlapping होगी, ना ही कोई wasteful activity होगी, ठीक है बिटा, इसके बाद हमारे पास process of planning आजाता है, sir process of planning में क्या आता है, as dies if, याद है, process of planning में क्या आता है, as dies if, सबसे पहले objective set करना, यानि goal set करना, objective आपके कैस होने चाहिए, measurable हो, time bound हो, achievable हो, specific हो, तो इन चीजों का relevant हो, इन चीजों का ध्यान रखना है, तो objectives कैसे होने चाहिए, smart, ठीक है, specific, measurable, achievable, relevant, time bound, फिर आप objective set करने के बाद कुछ assumptions बनाते हो, क्योंकि planning is all about future, तो बहुत सारी चीज़े, assume करके चलनी पड़ती है, future के बारे में क यह हुआ तो यह करेंगे, यह हुआ तो ऐसा करेंगे, तो premises develop करना, फिर identify करते है, alternative courses of action, जोतने भी अलग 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 courses of action होते हैं, उनको identify करना, then evaluate करना, evaluate का मतलब एक detailed study करना, deep analysis करना, deep study करना, कि यह चीज क्या हमारे लिए best रहेगी, इसके क्या merits है, क्या demerits है, फि हुआ है, क्या सर इतना कुछ करने के बाद भी कुछ कमी रह सकती है, क्या limitation हो सकता है, yes, planning leads to rigidity, जब आपने सब कुछ पहले से ही fix कर दिया, बाद में कुछ situation बदल गई, तो कैसे बदलोगे उसको, rigidity आ जाती है, अगर तुमने पहले से plan बनाया, flights book कर दी, non refundable tickets है, तो फिर rigidity आ गई, नहीं जाओगे, तो पैसे कर उक्सान तो हो गई होगा, rigidity आ गई, ठीक है, planning में not working है, dynamic environment, अगर एक dynamic environment है, बहुत तेजी से change हो रहा है, तो वहाँ पे planning काम नहीं कर रहा है, planning में creativity कम होती है, sir, किसकी lower levels की, क्योंकि planning mainly कौन कर रहा है, top level कर रहा है, तो middle और lower को ब planning is a time consuming process, समय बहुत लगता है, इतना कुछ करने के बाद भी planning doesn't guarantee success, उसके बाद आता है बच्चों हमारे पास कितने तरीके के plans हैं, तो बच्चों देखो, plans हमारे पास single use हो गए, उसके बाद standing plans हो गए, उसके बाद other plans हो गए, तो single use कौन कौन से होते हैं, single use होते हैं, जो ए then we have program, आपने कोई छुटी, कोई vacation, कुछ भी ऐसा plan करा है, वो program है, हर बार निया बनेगा, then we have project, project का मतलब targets होता है, वो भी हर बार नए बनते हैं, ठीक है, main जो आपके plans है, वो PPP, rhombus ही हैं, तो project देखके confused मतो जाना हो, यह क्या हो गया भाई, project का मतलब goals, targets, ठीक है, उसक procedure, जो आपको as it is, follow करने होंगे, वो क्या है, procedure है, जैसे आपका admission procedure, college का, admission procedure, school का, export procedure, import procedure, यह हो गए, methods, methods, क्या है, तरीके, depreciation लगाने का method, right, तो किसी भी तरीके का method हो, वो आ जाएगा, rule, नियम भी एक बना दिया, तो फिर वो रहेंगे, इसके बाद objective, यह भी हो सकते है, यह भी हो सकते है, तो इसको अलग में रखा है, strategies में भी बचो, अच्छा objective का अलब goal, strategy होता है, कि जैसे किसी भी चीज से fight करने के लिए, जैसे four days preparation strategy, कि बढ़िया हो जाए, तो strategies आपको help करती है, किसी भी चीज को tackle करने में, fight करने में, competitor को पीछे चोड़ने में, यह strategy होती बच्छो, policy क्या है, general guidelines होती है, किसी भी organization के लिए, procedure क्या है, जो line wise आपको follow करना है, उपर नीचे नहीं कर सकते, method एक way है कि task कैसे perform होगा, rules यानी नियम, जिनको follow करना ही करना पड़ेगा, है ना भई, अगर line के आगे जाके bowler bowl करेगा, तो no bowl होगी, वो rule है, आप lines आगे न आता है, पूरा planning मैंने आप लोगो quickly revise करा दिया, अगले chapter पर जलते हैं, जो कि है हमारे पास organizing, sir, organizing का क्या काम होता है, बच्चों देखो, organizing का काम होता है, जो आपने plan करी है, चीजे, उनको शुरू करवाना, आप शुरू करवाने के लिए, अलग-अलग targets बनाने मारे घर में सब कुछ well-organized, well-defined होता है, कपड़ें यहां मिलेंगे, जूतें, यहां मिलेंगे, books, यहां पे होंगी, यहां सोना है, यहां dinner करना है, यहां lunch करना है, सब कुछ defined होता है, हर चीज की अपनी एक जगा होती है, वो एक organizing का ही part है, organizing यही है, एक organization में भी हर इंसान क everyone, men as well as material, जो भी लोग organization में है, सब की अपनी अपनी एक place है, सब का अपना अपना एक time है, इस time पर यह होगा, यह organizing ही है, ठीक है, तो organizing क्या है, implementation of plans by clarifying jobs, clarify करना, relationships develop करना, proper utilization करना, resources का, organizing का process क्या है, IDAE, sir what is IDAE, number one is identification and division of work, आप पहले काम को identify करो, फिर divide करो कि क्या क्या काम है, then we have departmentalization, departmentalization का मतला, फिर आप departments बना ओ, जो similar nature की चीज़े हैं, उनको एक साथ लिया हो, departments बना दो, then assignment of duties, काम दे दो, इन departments को काम भी तो देना पड़ेगा, आप banks में देखते हो, अलग-अलग departments होते हैं, फिर उनको काम relationships बनाना, यानि कौन boss होगा, कौन superior होगा, कौन subordinate होगा, तो यह जो management की hierarchy है, कौन superior, कौन subordinate है, organizing से ही develop हो जाती है, ठीक है, organizing क्यों जरूरी है, specialization आएगा, जब एक department आपने बना दिया, suppose production department है, तो वो production, production, production ही कर रहा है, जैसे मेरा गाम मेरे organization में पढ़ाना है, मैं teaching department में ह देता हूँ कि भाई, यह important है, ऐसे पढ़ो, इस तरीके से लिख क्या हो, पूरे number मिलेंगे, हर साल बच्चे 300 में से 300 में मेरे subject में, 400 में से 400, in fact, physical भी तो है, EP भी तो है, पूरे-पूरे number लाते हैं बच्चे, तो वो क्या हुआ, specialization आ गया, clarity in working relationships, clarity in working relationships का मतलब क्या है, सब कुछ बहुत clearly define किया जाता है, तो आपका goal जल्दी अचीव होता है, adaptation to change, जब आपको सब कुछ बहुत properly पता है, सही इंसान, सही जगा पे है, वल्लब सही department में है, तो वहाँ पे adaptation to change, change के हिसाब से बदलना असान होगा, administration अच्छा होता है, क्योंकि कुछ भी wastage नहीं होता, personal growth होती है लोगों की, जितने भी लोग लगे हुए है, personnel, यानि group of persons working in your organization, उन सबका overall development होता है, और expansion और growth हमें देखने को मिलता है, ठीक है बच्चो, उसके बाद एक छोटा सा topic आता है, span of management क्या होता है, span of management होता है, कि एक superior के under कितने subordinates काम कर रहे हैं, अच्छे से, उसके organization structure आता है, structure का मतलब है basically, वो blueprint जिसके अधार पे आपने अपना organization बनाया है, यानि organization में departments के से बनाया है, उसको structure बोलते है, functional, divisional, functional क्या होता है, आप जब भी departments बनाते हो, on the basis of functions, ठीक है, कि कौन क्या काम करेगा, उसके हम लोग बोलते है, functional, organizational, structure, divisional क्या होता है, जब भी departments बनाते हो, on the basis of product, तो अगर एक company है, जो एक से जादा product बनाती है, cosmetic अलग कर दो, footwear अलग कर दो, medicine अलग कर दो, ऐसी ऐसी companies, जो बहुत साही चीज़े बनाती है, वहाँ divisional चलता है, ऐसी company जो एक ही product बनाती है, तो वहाँ functional चलता है, ठीक होगा बच्चो, functional के advantages, specialization देखने होती है, focus अच्छा होता है, disadvantages, वही बात है, deviation in interest, मतलब कही बार, ऐसा होता है, कि हमारा focus बस अपने departmental goals पर होता है, overall goals हम भूल जाते है, लड़ाई जगड़े बाते हैं, departments में आपस में, उसके बाद coordination कही बार नहीं बनता, और rigidity बनी आती है, rigidity का मतलब, कि आपका department बस होता ही कुछ नहीं है, तो वही बात है कि rigid हो जाएंगे, अपने अपना काम करेंगे, तो कई बार organization goals achieve नहीं हो पाते, ठीक है जी, divisional भी मैंने आपको बता दिया, divisional की क्या क्या advantages है, इसके अंदर product specialization मिलेगा, accountability fix करना बहुत असान होता है, future positions के लिए आप लोगों को तयार कर रहे हो और अच्छे initiatives देखने को मिलते हैं, disadvantages, conflicts हो जाता है, ठीक है, conflict का मतलब लड़ाई जगडा चलता है, duplication हो सकता है, अब देखो, अलग अलग जगा, suppose production में ही, आपने production department तीन बने है, क्यों क्योंकि cosmetic का लगा है, footwear का लगा है, उसके साथ साथ medicine का लगा है, तो production को क application हो सकता है, power का में issues हो सकता है, यह इसके demerits है, उसके बाद आता है, बच्चों, हमारे पास दो तरीके के organization, एक होता है, formal, एक होता है, informal, sir, formal organization किसको बोलते है, formal organization बोलते है, मिटा, जहां पर सब कुछ बहुत clearly defined होता है, powers, सब के goals, सब के functions, बहुत clearly defined होंगे, और कोई भी क बनाई जाती है, to accomplish a task, सब कुछ बहुत clearly इसके अंदर define होता है, ताकि goals achieve हो पाए, ठीक है, इसके advantages क्या है, responsibility fix करना बहुत असान होता है, इसके अंदर, यानि आप पकड़ सकते हो, किसने गलती करी है, कोई ambiguity नहीं होती instructions में, क्योंकि return में होते हैं, सब कुछ well defined होते है, over the mail होता है, command, जो unity of command है, वो maintain रहता है, goals achieve होते हैं, और stability रहती है organization को, disadvantages, क्योंकि सब कुछ order से चलेगा, A, B को बताएगा, B, C को बताएगा, तो कई बार procedure delay आते हैं, organization की practices कई बार follow नहीं हो पाती, और problem रहती है, human relations में, लड़ाई जगड़ा चलता है, informal होता है, जैसे आपकी friendship, आप school में गए, school एक formal organization है, वहाँ से आपकी दोस्ती हुई, आप friends बने, friends ने जाके party करी, अब वो जब बैठे हैं, आपस में, तो वो एक दूसरे से कुछ भी discuss भी करेंगे, एक दूसरे की टांग भी खिचेंगे, हजी मजाग भी करेंगे, तो वहाँ पर चल रहा, informal, तो social needs पूरी होती है, और यह जो formal की कमिया थी, उनको पूरा कर देता है, और यह बनाना नहीं पड़ता, खुद ही बन जाता है, ठीक है, disadvantage है, रूमर बहुत फैलते हैं, ठीक है, resistance to change, लोग चेंज नहीं करना चाहते है, और pressurize member to confirm to group expectations, इसके बाद बच्चों मार पास एक टॉ immediate subordinate को transfer कर सकता है, यार मेरे लिए काम कर दे, superior थोड़ा free हो जाएगा, mind relax हो जाएगा, time मिलेगा उसको और चीजों को सोचने को, तो जब भी एक superior अपने immediate subordinate को कुछ काम transfer करता है, उसको हम delegation बोल देते हैं, ठीक है, elements कितने हैं delegation कि, authority, responsibility, accountability, authority का मतलब power to take decision, responsibility का मतलब obligation to perform the duty, accountability accountability का मतलब answerable होना, then delegation क्यों important है बच्चों, अच्छा management होता है, इससे employees का development होता है, काम करने को मिलता है, motivated रहते है employees, growth होती है organization की, ये basis है management hierarchy का, और अच्छा coordination बना रहता है, उसके बाद आता है बच्चों, centralization, decentralization, centralization क्या होता है, एक ऐसा organization जहां पे सारी की सारी decision making top level से होग उस process को हम क्या बोलते है, centralization, और ऐसा organization को हम क्या बोलते है, centralized organization, decentralized कौन सा होता है, जिसके अंदर सारी decision making बटी होती है, throughout the levels of the organization, उसको क्या बोलते है, decentralization, ठीक है, चलो भाई, decentralization भी समझ गए, अब delegation और decentralization मैंने आपको case based questions में भी कराया था, delegation दो लोगों के बीच में होता है decentralization throughout the organization होता है, यह इसके importance है, इससे subordinate को initiative लेने का मौका मिलता है, आप manager, talent ढूल सकते हो future के लिए, decision making quick होता है, top management को relief मिलता है, growth होता है, control करना असान होता है, तीसरा chapter आ रहा है बच्चों हमारे पास staffing, staffing is all about staff, staffing is all about people, लोगों के बारे में बात होगी, staffing का मतलब होता है, putting people to jobs, placing right person at the right job, मुझे कोई बोले कि बहिया, आपको एक club में जाके, वहाँ पे DJ play करना है, तो मैं नहीं कर पाऊँगा, I am not the right person for that job, मुझे कोई बोले कि आपको college में जाके lecture देना है, school में जाके बच्चों को motivate करना है, उनको inspire करना है, उनको career के बारे में बताना है, I can do that, तो स सही इंसान सही जगा पे होना चाहिए, सही है, यही staffing है बटा, okay, staffing में पूरा process था बच्चों, आप staffing कैसे करते हो, सबसे पहले आप manpower requirement को estimate करते हो, सब स्टाफिंग का memory technique है जी बच्चों, engineer SPTPPC, engineer SPTPPC, यह याद रखना है, ठीक है, सबसे पहले आप manpower requirement को estimate करते हो, इसके ल load analysis, workload का मतलब होता है, कितने लोगों की जूरत है, workforce का मतलब अभी कितने currently available है, कितने currently काम कर रहे हैं, सबसे जरूरत है, बीस की काम कर रहे हैं, 15, तो इनका डिफरेंस हो गया 5, this is estimation, manpower requirement पता चल गया, फिर हम recruitment करते हैं, जादा से जादा लोगों को motivate करते हैं, हमारी job के लि करते हैं, that is orientation, फिर हम training करते हैं, employees के development पर फोकस करते हैं, फिर हम देखते हैं कि काम कितना अच्छे से कर रहे हैं, उसको हम बोलते हैं, एपरेजल करना, जो लोग बहुत अच्छा कर रहे होंगे, उनको promotion दे दिया जाएगा, उनकी career planning कर दी जाएगी, जो अच्छा नहीं कर होंगे, उनको वापिस से training पर बेज दिया जाएगा, और फिर हम compensation decide करते हैं कि पैसा कि इसको कितना दिया जाएगा, यह पूरा पूरा staffing process में आ जाता है, यह इतना process important क्यों है, why staffing is important, why putting the right person at the right job is important, इससे क्या होगा, आपको अच्छा employee मिलेगा, आपकी performance बढ़ेगी, survival और growth असान हो जाएगी, utilization होगा, human resource का, उसकी skill का, उसकी abilities का, और job satisfaction मिलेगा, मुझे इस काम में job satisfaction है, DJ बजा के नहीं मिलेगा, भाई मुझे satisfaction, ठीक है, staffing as a part of human resource management, बस यह धियान रखना बच्छो, human resource management एक बहुत बड़ा task है, staffing एक छोटा सा task है, staffing का मतलब simply सही इनसान को सही multiple things, so human resource management एक बहुत बड़ा concept है, staffing एक छोटा सा concept है, ठीक है, recruitment क्या होता है सर, मैंने आपको बताया, जब जादा से जादा लोगों को motivate किया जाता है, कि वो हमारी job के लिए apply करे, उसको हम क्या बोल देते है, recruitment बोल देते है, recruitment के sources क्या है, internal, external, internal क्या होता है, जब आप organization के अ दूसरी job पे भेज दिया, पैसा सेम, responsibility सेम, status सेम, सब सेम, इसको हम horizontal भी बोलते है, promotion क्या होता है, कि नीचे से उपर, तो सब कुछ बढ़ता है, responsibility बढ़ती है, pay बढ़ती है, हर चीज इंक्रीज होती है, उसको बोलते है, promotion, क्या merit होंगे, employees motivated रहते हैं, क्योंकि उनको पता ह हमें job मिलेगी, ज्यादा पैसा मिलेगा, selection process हसान है, क्योंकि आप जातर लोगों को जानते हो, transfer एक tool भी है, जिससे आप train कर सकते हो, लोगों को अलग-अलग जगा transfer करके, workforce को आप shift कर सकते हो, surplus department से, deficit department में, और ये एक cheaper source है, क्योंकि खर्चा एक बार हो चुका है, तो बार- enterprises, internal source, use ही नहीं कर सकता, क्योंकि वो बिलकुल नया enterprise है, fresh enterprise है, competition खतम हो जाता है, और productivity भी खतम हो जाती है, क्योंकि बार-बार transfer ही हो रहे है, तो यह आजाता है, बच्चों, हमारे पास internal sources में, इसके बाद external sources क्या होते हैं, जब आप बाहर से लोगों को appoint करते हो, jobs के लिए, तो सर, बाहर से कैसे हम पॉइंट करते हैं, एक होता है direct recruitment, direct recruitment क्या होता है, जब office के gate पे notice लगा होगा और उस notice पे लिखा होगा भाया, हमें employee की जुरत है, अगर आपको लगता है, आप capable हो, अगर आपको लगता है, आप अवेलेबल हो, तो आप आजाओ सीधा walk-in करो interview के ल rating list में से selection कर लेती है, उसको हम क्या बोलता है, casual callers, advertisement बच्चों TV पे आड आ सकता है, उस एड देखके लोग आ जाते हैं, नोकरी पे apply करने के लिए, employment exchange क्या है, यह organization है, जो government-run organizations होती है, जिसके अंदर सरकार लोगों को नोकरियां दिलवाती है, तो government के exchange है, जहां पे companies आती जोब डूडने के लिए, तो दोनों को मिलवाने का काम employment exchange करता है, placement agencies का भी same काम होता है, बस फरक होता है कि यह private होती है, employment exchange सरकारी होते है, campus recruitment, जब college campus से बच्चों को jobs देते हैं, उसको campus बोलते है, recommendation of employees, जब कोई पुराना employee recommend करे किसी नए employee को, वो recommendation होता है, labor contractors, जब आप को ठेकेदार को appoint करते हो, और ठेकेदार सारी labor खुद लेकर आता है, आपकी tension नहीं है, तो उसको आप labor contractor बोलते हो, TV पे add दे सकते हो, ठीक है, उसके बाद, अच्छा सरी advertisement और advertisement on TV में क्या फरक है, बच्चों यहां पे newspaper, magazine, इस जगह पे था, pamphlets पगयरा से, यह सिर्फ TV पे है web publishing होता है, internet के through भी लोगों को jobs मिलती है, जैसे LinkedIn बहुत popular source है, और SAC websites भी है, तो यह सारा बच्चों external sources में आता है, इसके गया merits है, जो उसके demerits से, जादा qualified personal मिलता है, जादा choice है, fresh talent मिलता है, competition की spirit बनी रहती है, demerits, existing staff dissatisfy हो जाता है, lengthy process है, बड़ा process है, और costly है, यह हो selection, सर, selection क्या होता है? selection होता है, इतने साой लोग को आपने motivate कर दिया, apply करने के लिए, select तो कुछी लोगों करोगे न, यह स्लिए, selection को एक negative process भी बोला जाता है, ठीक है, अब selection process में क्या होता है बच्चों, selection process में, बच्चों हमारे पास सबसे पहले होता है preliminary screening, preliminary screening का मतलब होता ह है सबसे पहले आपको उपर-उपर से चेक कर लिया जाएगा कि आप इस जॉब के लिए फिट भी हो या नहीं हूं फिर आपके शलेक्शन टेस्ट होते हैं सेलेक्शन टेस्ट में हम लोग बोलते हैं पती-टेस्ट ठीक है जिसके अंदर सबसे पहले नई skills सीख लोगे trade होता है बच्चो कि आपके पास current कितनी skills हैं interest होता है आपका interest चेक करना intelligence होता है आपका IQ चेक करना ठीक है तो screening हो गई फिर test हो गई जिन्होंने test निकाले उनका interview होगा ताकि उनका overall confidence, body language सब चेक किया जा सके फिर उनका reference चेक होगा background चेक होगा कि भईया कहां से आये है सही भी है background या नहीं है पिछली organization में कैसा काम किया फिर उस पर decision होगा अगर आप select होते हो तो फिर आपका medical कराया जाएगा कि आप medically भी fit हो या नहीं हो फिर आपको job offer करी जाएगी और job offer के फिर आपको proper contract मिलेगा अगर आप offer को accept करते हो अगर आप accept करते हो सारी terms and conditions लिख्यों होती है फिर आपको contract मिल जाता है test कौन कौन से होती है मैंने बता दिये पती test इसके बारे में भी सब बता दिया इसके बाद भी है training and development training and development को किसी भी organization में जब आप जाओगे recruitment हो गया selection हो गया फिर आपको training दी जाएगी जाएगी आप कितने ही पड़े लिखे क्यों ना हो हर organization का culture हर organization का way of working अलग होता है training की जुरत बढ़ दिया और development क्या है आपका overall growth training के क्या-क्या फाइदे हैं बच्चो basic basic 3 points 3-3 points आपको याद होने चाहिए training में that is it क्या wastage of effort नहीं होता money wastage नहीं होता employee की productivity बढ़ जाती है future managers build होते है morale बढ़ा रहता है और employees को क्या फाइदे उसकी skill knowledge अच्छी हो जाती है उसका career अच्छा होता है performance अच्छा होता है आप लोग normally देखोगे कि छोटे-छोटे बच्चे हैं वो काम सीख रहे होते हैं दिरे-दिरे वो बड़े बजाते हैं सब सीख जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं apprenticeship programs internship क्या होता है जब college के बच्चे companies में जाके काम सीखते हैं उसको हम internships बोलते हैं हमारे organization में ही बहुत सारे students हैं जो हमारे साथ internship करते हैं तीन महीने की छे महीने की काम सीखते हैं उनकी skill develop होती है काम करना आता है discipline develop होता है उसके बाद job rotation job rotation क्या होता है हमारे पास job rotation होता है कि एक job से दूसरी job पे लेके जाना एक job से दूसरी job पे transfer करना उससे भी काफी skills develop हो जाती है then off the job में vestibule school होता है vestibule school में या vestibule training में जहां पे बहुत sophisticated machine होती है तो sophisticated machine हैं महंगी हैं सीधा उसको बिठा दोगे खराब कर देगा तो उसको directly machine पे ना बिठा के पहले एक demo machine पे training करा जाती है जब आप सीख लोगे फिर आना जैसे गाड़ी सीखने आते हैं लोग तो अपनी गाड़ी ना ठोग के पहले सीखते हैं car driving school में जाते हैं वो भी एक vestibule school का ही example है तीन हो गए बच्चों खतम अब आ रहा है चौथा chapter that is directing अब सर डारेक्टिंग क्या होगा डारेक्टिंग बच्चों देखो चौथा है फंक्षन जिसके अंदर अब डारेक्ट किया जाएगा डारेक्ट का मतलब बताया जाएगा चलो वह यह प्लानिंग होगी organizing में departments बन गए, staffing में लोग आ गए, अब काम शुरू करो, direct किया जाएगा तो directing refers to the process of instructions देना, guiding करना, counselling करना, motivating करना, यानि motivate करना लोगों को lead करना ताकि goals achieve हो पाएं, इसके अंदर क्या क्या आता है? supervision, leadership, motivation, communication, characteristics क्या है? initiates action, काम यहां से चालू होता है, हर level of management पे direction चाहिए, continuous process है, कभी खतम नहीं हो सकता और top से bottom पे जलता है, उपर वाले तो नीचे वाले को बताएगा, ठीक है? आओ जी, इसके बाद आता है बच्चों हमारे पास importance of directing importance of directing में क्या क्या आता है, क्यों important है? initiate action, यहां से काम चालू होता है, integrates employees efforts, एक अच्छा manager, सब employees को एक साथ लेके चलता है, employees को guide करता है, कि उनका क्या potential है, वो क्या अचीव कर सकते है, जो भी changes है, time to time, जो करने है, उसको करने में help करता है, और stability और balance बना रहता है, और प्रि supervision में बैचो सिर्फ आपको meaning पता होना चाहिए, सर, supervision का क्या मतलब होता है, जब आप किसी भी employee के boss हो, या उसके superior हो, तो आप उसको उपर से check करते रहोगे, super का मतलब over and above, vision का मतलब नजर रखना, तो over and above, जब एक superior अपने subordinate मे नजर रखता है, उसको supervision बोलते है, ठीक है, इससे क्या होगा, अच्छा contact बना रहेगा, link बना रहेगा, worker management में, unity बनी रहेगी, performance बेटर होगा, गलतिया मिल जाएंगी, ठीक है, यह सब इसके importance में आयाता है, motivation क्या होता है बच्चो, motivation एक process है, internal phenomena है, जिसके अंदर कोई भी motivator, अब motivator बच्चो कोई चीज भी हो सकती है किसी के लिए पैसा हो सकता है, किसी के लिए कोई इंसान हो सकता है, किसी के लिए कोई टार्गेट हो सकता है, किसी के लिए कोई insult हो सकती है, किसी ने किसी की insult कर दी है, बहुत साई teacher, school में कई बार बच्चो को बोल देता है, कि तेर से कुछ नहीं हो पाएगा, फिर वो बच लोग गोल्स की तरब भागने लगते हैं मोटिवेट होके पॉजिटिव हो सकता है नेगेटिव भी जैसे मैंने आपको बताया टीचर ने डाट दिया वो छोड़के चली गई इसाब नेगेटिव मोटिवेशन में आ जाएगा पॉजिटिव मोटिवेशन तो आप सबको पता है रिवॉर्ड्स हो गए रिजर्ट हो गए गए कॉम्प्लेक्स फिनामिना है इंपॉटेंस क्या है क्यों इंपॉटेंट है मोटिवेशन पर्फॉमेंस बढ़ता है नेगेटिव से पॉजिटिव आटिट्यूट में बिल्ड़ अप होता है लोगों उसके बाद दिखकार की नीड्स ऑर इसी ओर्डर में इंसान की फुलफिल होगी जैसे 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 नीड्स फॉलफिल होती रहे क Cake वैसे वैसे इंसान का मौटिवेशन कम होता गा तो सबसे पहले जीवन में ने उन्सान काम क्यों धर た रहता है यह गिनीड्स गेलिए affection, care, love acceptance, कि मुझे इज़त मिले society में मुझे लोग जानते हो, पहचानते हो फिर उसकी होती है esteem esteem का मतलब self-respect, autonomy उसको लगता है कि भी या मेरा कुछ recognition हो, मैं जहां जाओ मुझे attention मिले, यह होती है esteem needs इसके बाद आती है last self-actualization self-actualization होता है self-fulfillment आपको अपना goal पता चल गया, आप वहाँ पे पहुँच गया, आपकी self-growth हो रही है, है ना, तो यह basically self-actualization needs में आ जाता है मैं जोने बोला, चलेगा ऐसा ही एक इनसान पहले इसके लिए मोटिवेट होगा और non-financial भी दे सकते हो financial में आप क्या-क्या दे सकते हो लोगों को bonus pay and allowance, यानि लोगों की salary बढ़ा दो productivity linked wage incentive productivity linked का मतलब जादा productive को जादा पैसा, कम productive को कम पैसा profit sharing, profit में हिस्सा दे सकते हो, co-partnership अपनी company के shares दे सकते हो, ESOP भी बोलते है इसको, ESOP retirement benefits दे सकते हो perquisites दे सकते हो, ठीक है perquisites क्या होता है sir, perquisites में इंशॉरेंस दे देते हैं perquisites में गाडी दे देते हैं ये सारे चीज़ आ जाती है non-financial कॉन से होते हैं, जिसमें आप पैसा नहीं दे रहे हो जैसे आप status दे रहे हो, यानि अच्छी पोजिशन दे रहे हो, climate अच्छा दे रहे हो, career advancement opportunity दे रहे हो time to time training देते हो, job enrichment देते हो, यानि fulfilled अच्छा लगता है जो काम कर रहे हैं, employee recognition program, time to time employee of the month, employee of the year, awards मिलते रहते हैं, employee participation आप employee को decision making में participate करवाते हो employee empowerment यानि आप थोड़ी freedom भी देते हो, कि अपने हिसाब से आप चलो ठीक है, तो ये सारा का सारा motivate करने के लिए incentives आ जाते हैं next आता है बच्छो leadership, leadership क्या है जिसके अंदर आपके पास एक power होगी जब आप दूसरे के behavior को influence कर सकते हो, लोग आपको follow करते हैं तो आप एक अच्छे leader हो, है ना हमारे देश में बहुत सारे बड़े-बड़े शांदार leaders होएं, आपको क्या लगता है, मुझे political leaders नहीं बताना please, politics is a completely different thing, मुझे business leaders बताओ आपके आज-पास आपको क्या लगता है कि कौन-कौन से leaders हैं जिनसे आप inspire होते हो, जिनको आप देखते हो, आपको लगता है यह एक इनसान है, जो बहुत motivate करता है, बहुत inspiring है और उसको देखके काम करने का मन करता है, वो एक अच्छा leader है तो वो आपके father हो सकते हैं, आपके आज-पास कोई ऐसा किसने कुछ बनाया है, वो हो सकते हैं रतन टाटा जैसे बहुत सारे business leaders हैं हमारे देश में तो यह सारी leadership की qualities होती है, ठीक है बचो features क्या है, एक ability है individual की, वो लोगों को influence कर सकता है लोगों के behavior में change ला सकता है अच्छी interpersonal relation develop कर सकता है goals की तरफ ले जाता है organization के और continuous process है, क्यों important है क्योंकि लोगों का behavior positively influence होता है इससे अच्छे relations बनते हैं लोगों के साथ जितने भी changes organization में लेके आने एक अच्छा leader असानी से ला सकता है conflicts असानी से handle कर सकते हो आप और training देने भी असान हो जाती है एक अच्छी leader की qualities क्या होंगी बच्छो physically fit होगा, knowledge होगी man of integrity होगा यानि दोगा दड़ी उसके खून में नहीं होगी initiative होगा, हमेशा आगे बढ़के काम करेगा, अच्छी communication skills होगी अच्छी motivation skills होगी self confident होगा, decisiveness होगी decision लेने में हमेशा अच्छा होगा और social skills भी होगी कितने प्रकार के बच्छो leadership styles हो सकते हैं तीन प्रकार के होते हैं autocratic, democratic, lazifier autocratic का नाम authoritative भी होता है authoritative में होता है I style मैं जो बोलूँगा वो final है ऐसा हो सकता है कि आपके घर में गूमने चलते हैं बताओ कहां चलना चाहोगे फिर मैं भी बताता हूँ फिर हम मिलके decision लेंगे उसको हम बोलते है V style हम लोग मिलके गाम करेंगे that is democratic उसके बाद आपके पापा ने ऐसा बोला कि बटा तुम लोग decide कर लेना मुझे बता देना I'm all set मैं आ जाओंगा और हम सारे arrangements कर लेंगे तुम लोग जहां बोलोगे वहाँ चलेंगे weekend पर तो वो क्या होगे U style तुम करो I style is मैं करूँगा V style is हम करेंगे U style is तुम करो तो U style होता है बच्चो lazy fair ठीक है एक ऐसा process इसके अंदर exchange होगा ideas का views का facts का feelings का दो या दो से जादा लोगों के अंदर शुरुवात कहां से होगी communication की sender से एक इंसान जो message भेजेगा फिर उसके दिमाग में कुछ message भी होना चाहिए message फिर वो encode करेगा यानि मेरे दिमाग में ये सारी चीज़े हैं लेकिन मैं उस language में convert कर रहा हूँ कि मैं बोल पाऊ that is encoding अब किस माध्यम से मैं आप तक पहुँचा पा रहा हूँ internet internet ने क्या करा उसको decode करा आपकी language में that is decoding फिर receiver आप तक पहुँचा then आप feedback दोगे comments में इतने प्यारा प्यारे feedback देते हो feedback और अगर बीच में कभी problem होई internet नहीं चला तो video रुख जाएगी that is noise वो disturbance है चलो भाई communication क्यों important है बच्चो कोई भी 2-3 points आप यहां से normally पढ़ सकते हो communication भी unnecessary बात नहीं करोगे to the point बात करोगे that is formal communication informal होता है जिसमें gossips भी होती है इसके अंदर rumors भी होते है हसी मज़ाग भी होती है इसको हम grapevine communication भी बोलते है क्योंकि इसका कोई fixed line of authority fixed chain नहीं है ठीक है यह होता है अवा बच्चो ग्रेप वाइन पहले होता है semantic barriers देखो नाम से याद रखना semantic barriers वो होते है जिसके अंदर आप देखोगे encoding decoding की problem है समझने समझाने में problem है जैसे गलट translation यूज कर लिया message अश्चे एक्सप्रेस ही नहीं करा symbol के different meanings हो सकते है price price हो गया right मैं बोलना चाहता था what is the price कितने कीमत है इसकी आपको लगा what is the price कितने क्या इसके साथ free मिलेगा price क्या मिलेगा टूटनमेंट चल रहा है कोई price मिलेगा तो देखो दोनों similar similar लगते हैं सुनने में तो ऐसे words हो सकते हैं तब भी समझ में नहीं आता कुछ लोग unclarified assumption यानि सामने वाले की बात को clarify नहीं करते हैं उसने बोला उसका मतलब कुछ और था आपने कुछ और समझ लिया technical jargon कई बार experts काफी technical words use करते हैं जो हमें समझ में नहीं आते वो ही समझने समझाने में problem technical jargon is important बच्चों एक्जाम में आ जाता है ठीक है जैसे डॉक्टर ने अपने पर्चे पे लिख दिया लॉयर ने कुछ टेक्निकल ही लिख दिया समझ में नहीं आएगा technical jargon है वो body language gesture recording body language से भी आपको कई बार लोगों की बात समझ में नहीं आती इसके बाद होते हैं psychological barriers psychological होते हैं बच्चों basically psychology state of mind मैं preoccupied हूँ मैं emotionally कहीं और मैं थोड़ा परिशान हूँ तो मैं बात ही नहीं कर पाऊंगा आप से इस अब psychological में चलते हैं premature evaluation premature evaluation का मतलब होता है कि आपने मेरी बात पूरी सुनी नहीं पहले से ही assume कर लिए आगे की बात premature evaluation lack of attention मेरा ध्यान ही नहीं है आपके उपर मैं कहीं और occupied हूँ मेरा ध्यान ही कहीं और है वो हो सकता है loss by transmission कई बार जब बहुत बड़ी chain होती है कि एक से दूसरा दूसर से तीसरा बात ऐसे जा रही है तो बीच बीच में कई बार लोग भूल जाते हैं loss by transmission, distrust उसके बाद बचो organizational barriers organization की policy इस तरीके की है rules regulations इस तरीके की है status इसके अंदर आजाता है complex है यह सारे organization में आते है last होता है personal personal में होता है sender receiver की आपस मेरी बनती, एक दूसरे के against है वो सब इसमें आते है fear of challenge to authority हो गया lack of confidence हो गया, मुझे confidence नहीं है communication को improve करने के लिए क्या करा जाए यह एक read only topic है अच्छा listener बनो follow up लो, communication बार-बार करते रो present के लिए future के लिए दोनों के लिए communicate करो feedback लो कोई भी 4-5 point आप याद रख सकते हो last आ रहा है बच्चों हमारे पास controlling post DC में 5 वा sir controlling क्या होता है जब आप compare करते हो actual performance को planned performance के साथ कि मैंने जो plan किया था उसके हिसाब से काम हुआ या नहीं हुआ जो comparison होता है इसको हम controlling बोलते है controlling क्यों important है क्योंकि goal अचीव हुआ या नहीं हुआ इससे ही पता चलेगा कितना accurately अचीव हुआ इससे पता चलेगा utilization हुआ या नहीं हुआ resources का wastage तो नहीं हुआ इससे पता चलेगा order में discipline से काम हुआ या नहीं हुआ इससे पता चलेगा तो इस तरीके के बहुत सारे points है मारे पास importance में आ जाते है सर controlling की relationship क्या है planning के साथ जली से बताओ planning और controlling में क्या रिष्टा है तो बच्चों हम बोलेंगे these both the functions are two sides of the same coin एक ही सिक्के के दो पहलू है बिना planning के controlling बेकार है plan ही नहीं होगा तो control क्या करोगे बिना controlling के planning बेकार है अगर तुम बस पढ़ते रहो तुमारा exam ही ना आओ तो यह क्या फाइदा है उस पढ़ने का अगर यही नहीं बदा चल रहा कितना आ रहा कितना नहीं आ रहा तो दोनों चीज़े चाहिए ना तो planning और controlling में क्या रिष्टा है these are two sides of a same coin planning is clearly a prerequisite for controlling planning बहुत important है controlling के लिए controlling cannot be accomplished without planning ठीक हो गया इसके बाद बच्चों यह limitations भी आते हैं कुछ controlling के यह आपको अलग से syllabus में गिवन नहीं है बच्चों अच्छा जी controlling का क्या process है बच्चों इसमें है SMCAT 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 में सबसे पहले क्या करना है performance standard set करो performance standard आप अल्रेडी planning में सेट कर चुके होते हो वास उसको वापिस से आप एक बाद चेक करना होता है that is setting performance standards फिर आप measurement करो कि actually आपने कैसा perform किया है the measurement of actual performance फिर आप दोनों को compare कर लो कि क्या target था कैसा perform किया है suppose मैंने बोला मेरे boards में 80% आने चाहिए that is my performance standard मेरे i85% measure किया अब मैं compare करूंगा तो positive हो गया है तो इसके बाद बच्चों देख और positive हो जाता है i60 तो 20% की कमी रह गई अब इस कमी को बोलते है deviation अब मैं क्या करूंगा इसको analyze करूंगा तो चौता होता है मारे पास analyzing deviation तो analyze करने के लिए भी दो pointers बच्चों दिये गए हैं तब number one is CPC दूसरा is MBE CPC is critical point control sir critical point control क्या होता है critical point control ये बोलता है कि आप focus करो सिर्फ और सिर्फ key areas पे main areas पे अगर आप बहुत सारे areas को देखोगे तो आपके इतना समय ही नहीं होगा चोटी-चोटी गलतिया तो होती रहेंगी किस-किस गलती को पकड़ोगे एक बड़ा organization है चोटी-चोटी बात तो चलती रहती है ends up controlling nothing एक manager जो सब कुछ control करने ही कोशिश करता है उसके हाथ कुछ नहीं लगता तो आप एक limit बना लो suppose मैंने बोला कि 80% का मेरा target है अगर 75 से 85 के बीच में राना आ तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है मैं खुश हूँ ठीक है तो मैंने एक limit बना लिया अब अगर 78 भी आया लेट इट भी 82 भी आया लेट इट भी लेकिन अगर 72 आया तो अब वो limit से बाहर चला गया अब उस पे खास ध्यान दो तो यह बोलता है management by exception उसके बाद last आता है बच्चो taking corrective actions taking corrective action का मतलब होता है अब आप action लो और जो भी कमी रही है उसको ठीक करो तो सबसे पहले performance standard set करो फिर आप अपना actual performance जितना भी हुआ उसको measure करो दोनों को compare करो कोई कमी निकले तो उसको deviation बोलते है उसको analyze करो key areas पे focus करोगे तो critical point control एक limit बना के उस limit से बाहर जा रहा है तो पकड़ोगे that is management by exception और फिर आप corrective actions ले लोगे techniques of managerial control हमें नहीं पढ़नी है last chapter आ रहा है बचो consumer protection consumer protection क्या होता है consumer को protect करना हर तरीके से अगर किसी भी तरीके से उसके साथ कोई fraud हुआ है कोई इस तरीकी की activity हुई है उसको consumer protection बोलते है consumer protection क्यों important है क्योंकि हमारा consumer ignorant है unorganized है यानि groups नहीं है अकेला अकेला घूमता रहता है widespread exploitation होता है बहुत जादा exploitation होता है अगर business के point of view से बात करें तो अगर business को long term में survive करना है तो consumer protection is very important business किसके resources यूज़ करता है society के तो यार सोचो ना society को हाम करोगे गलत बात है social responsibility आपकी social जिम्मेदारी भी आए कि आप किसी भी तरीके से किसी consumer को exploit ना करो moral justification अगर हम morally देखें अगर हम morals को ध्यान में रखें तो भी ये चीज गलत मानी जाएगी और last होता है government का intervention अगर आप कुछ भी गलत करोगे तो सरकार बीच में intervene करेगी तो government ने बहुत सारे acts बनाए है consumers की protection के लिए ये सब acts हैं इसके अंदर आपको mainly ये याद रखना है कि Consumer Protection Act पहले 1986 चलता था अभी 2019 चलता है ठीक है बच्चो इसके बाद Consumer Protection Act ने हमारे पास 6 rights बताई है Sir कौन कौन सी right to safety right to be heard, right to be informed right to seek, redressal, right to choose right to choose का नाम बच्चो अब change हो गया है प्लीज याद रखना 2019 में Consumer Protection Act 2019 में ये right to choose को right to be assured बोला गया है तो आप प्लीज धान रखना अब आपको भी exam में क्या लिख क्या आना है right to be assured not right to choose ठीक है जी तो हम लोग क्या लिख क्या आएंगे right to be assured लिख क्या आएंगे ओके स्क्रीनशोट ले लो जल्दी से चलो भाई इसके बाद Consumer की कुछ Responsibilities दी गई है Sir, Consumer की क्या-क्या Responsibilities है देखो मैंने आपको पहले अभी जो सुबा Questions कराई थे उसमें भी बताया था कि aware रहे उसको पता होना चाहिए अच्छी quality का समान खरीदे ठीक है Risk उसको पता हो कि अगर मैं कुछ भी खरीद रहूं तो क्या है Labels को ध्यान से देखे Ensure करो कि आपको एक fair deal मिले अपनी dealings में honest रहो Cash memo हमेशा लो अगर कुछ गड़बड होती है तो complain करो Consumer societies बना के चलो Environment को respect करो तो बहुत साही responsibilities है जिसमें से आपको कोई भी 6 आद रखनी है बच्चो इसके बाद हमारे बाद आता है Consumer Protection के लिए क्या-क्या बना हुआ है सबसे पहले Self Regulation भीया खुद Rules को Follow करके चलो दूसरा Business Associations की Help ले सकते हो अगर नहीं समझ में आता Consumer को Aware भी होना चाहिए Consumer Organizations की मदद ले सकते हो और Government की मदद ले सकते हो Complain कौन कर सकता है अगर कुछ भी गड़बड होती है तो Consumer कर सकता है कोई भी Consumer Association Organization कर सकती है Government कर सकती है कोई भी Central या State एक या एक से ज़ादा Consumer कर सकते हो और भीहाफ आप Numerous Consumer Suppose किसी की पूरी Colony को लूट लिया गया तो एक दो लोग भी पूरी Colony के भीहाफ पे Case कर सकते है कोई भी Legal Area Representative भी कर सकता है Consumer Protection Act ने बच्चों हमारे पास तीन Bodies दी है एक करोड रुपे तक की The value of consumer complaint should not exceed रुपीज 1 करोड इसके अंदर President होगा दो Members होगे जिसमें से एक Women का होना जरूरी होता है अगर आप District Forum से District Forum के जो फैसला आया है उससे Satisfied नहीं हो और से Satisfied नहीं हो तो आपके बास 45 Days है आप 45 Days में अगली यानि की State Commission को जाके complain कर सकते हो ठीक है जी उसके बाद आता है बच्चो State Commission State Commission के अंदर देखो क्या चलेगा हमारे पास यहाँ पे जो cases है वो कितने रुपे से कितने रुपे तक के 1 करोड रुपे से 10 करोड रुपे तक के यहाँ पे जो cases चलेंगे वो चलेंगे 1 करोड का minimum और 10 करोड का maximum अगर आप यहाँ से भी satisfied नहीं हो तो फिर आप 30 दिन के अंदर-अंदर कहा जा सकते हो National Commission में जा सकते हो National Commission में कितने पैसे का case चलेगा 10 करोड से बढ़ा 10 करोड से जादा और अगर आप यहाँ पे भी satisfied नहीं हो तो आप 30 दिन के अंदर-अंदर further Supreme Court में जा सकते हो Mainly आपको यही याद रखना है Consumer Organization NGOs का क्या रोल है बच्चो Consumer Organizations क्या करती है लोगों को educate करेंगी periodicals publish करेंगी quality testing कराएंगी encourage करेंगी consumers को protest करने के लिए legal assistance provide करेंगी और initiative लेंगी cases में complain file करने का consumer के behalf पे तो यह थे बच्चो हमारे पास 6 chapters जो मुझे लगता है हमने लगबख 40 से 45 मिनट में पूरे revise कर ले होंगे यही purpose होता है quick revision का कि आपको exam से पहले अगर आप early morning सुबा 20 revision को देखोगे तो आपको मज़ा आजाएगा 6 chapters आपके सारे के सारे revise हो जाएगे तो बहुत अच्छे तरीके से revise करते चलना जो topic आपको लगए कि मुझे detail में पढ़ना है वैसे तो तुम किताब अगर सामने रखके पढ़ रहे हो तो तुम्हें कोई दिक्क्रत तुम्हें इस revision के मदद से भी बहुत अच्छे से revise कर पाओगे अब learning पे जोर देना आज पूरे दिन में कम से कम 5 chapters तो तुम्हारे तयार होने ही चाहिए P.O.S.D.C कोई कमी मत छोड़ना इसके अंदर बढ़िया तरीके से तयार कर लेना शाम को important questions कराता हूँ और फिर कल से चालू करेंगे अगले 6 chapters जो बचे हैं दो दिन है बढ़िया तरीके से करेंगे और अपने strong बना के चलेंगे business studies की preparation को और 100 में से 100 लेके रहेंगे in case आपका पहले हो जाता है suppose आपका पहले हो गया काम आप लोग इनको already prepare कर चुके हो तो बच्चो मैनेजमेंट क्वाली किताब में शुरू के 3 chapter बचे हैं उसको भी निप्टाओ chapter number 123 वो भी आज ही कीच दो तो बढ़िया तरीके से तुम्हाई तयारी हो जाएगी ठीक है thank you so much guys for joining again मिलता हूँ मैं आपको बहुत जल्द तिल दन सीया चेक के आथ बबाई